नमस्कार दोस्तों, Legal Gurukul में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, जहाँ मिलती है आपको सही लीगल नॉलेज और सही लीगल एडवाइस। दोस्तों, मैट्रिमोनियल केसेस के दौरान प्रॉब्लम तब सामने आती है जब पति या पत्नी के द्वारा कोई ऐसा एविडेंस कोर्ट के सामने पेश किया जाता है जो कि बहुत ही पर्सनल नेचर का होता है या फिर आपकी प्रिवेसी को ब्रीच करके ऑब्टेन किया जाता है। जैसे मान लीजिए कि यदि पत्नी बात-बात पर लड़ाई झगड़ा करती है, झूठे केस में फंसाने की धमकियां देती है, तो ऐसे में पति सोचता है कि क्यों ना पत्नी की बातों को रिकॉर्ड कर लिया जाए या पत्नी की वीडियो रिकॉर्डिंग कर ली जाए या जो वो टेलीफोनिक कन्वर्सेशन करती है उसको रिकॉर्ड कर लिया जाए। पति ये सब इसलिए करता है ताकि कल को यदि पत्नी उसे झूठे केसेस में फंसा देती है तो वो इन सब सबूतों की मदद से अपनी बेगुनाही साबित कर सकता है। दोस्तों, इसी तरह से पत्नी भी पैतरे अपनाती है, जहां पर वो पति की रिकॉर्डिंग कर लेती है, टेलीफोनिक कन्वर्सेशन को चोरी चुपके से रिकॉर्ड करती है ताकि वो कोर्ट के सामने ये दिखा सके, बता सके कि कैसे पति उस पर अत्याचार करता है। लेकिन दोस्तों, बड़ा सवाल ये आता है, क्या इस तरह की चीज जहां पर चोरी चुपके से वीडियो रिकॉर्डिंग की जाती है या चोरी चुपके से टेलीफोन कन्वर्सेशन को रिकॉर्ड किया जाता है, तो क्या ये व्यक्ति की निजता यानी कि प्रिवेसी को वायलेट नहीं करता? क्या इस तरह की रिकॉर्डिंग जो कि चोरी चुपके से की गई है वो कोर्ट में मान्य होगी? क्या कोर्ट उसको बतौर एविडेंस एक्सेप्ट करेगी? दोस्तों, आज के वीडियो में हम एक लेटेस्ट जजमेंट पर बात करेंगे जिसमें पति के द्वारा पत्नी की टेलीफोनिक कन्वर्सेशन को रिकॉर्ड किया गया और जब पत्नी ने सेक्शन 125 CrPC के तहत मेंटेनेंस का केस फाइल किया तो उसमें पति ने कोर्ट से परमिशन मांगी कि उसे वो टेलीफोनिक कन्वर्सेशन को बतौर एविडेंस पेश करने की इजाज़त दी जाए, यानी कि पत्नी के सामने पुटअप किया जाए और पत्नी को कन्फ्रंट कराया जाए। लेकिन दोस्तों, कोर्ट ने पति को ये एविडेंस पेश करने की इजाज़त ही नहीं दी। तो क्या इस तरह की टेलीफोनिक कन्वर्सेशन जो कि चोरी चुपके से रिकॉर्ड की जाती है, क्या वो सही है या नहीं है? क्या वो किसी कानून को वायलेट करता है? और क्या ऐसे में कोर्ट उसे एक वैलिड एविडेंस मान करके उसके बेसिस पर केस डिसाइड कर सकती है? दोस्तों, आज के वीडियो में हम इन्हीं सब पॉइंट्स पर बात करेंगे। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को आपने अंत तक जरूर देखना है। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, नोटिफिकेशन बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। यदि आपकी कोई लीगल समस्या है, लीगल प्रॉब्लम है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। यदि आप मुझसे अर्जेंटली बात करना चाहते हैं, अपने मैटर को डिस्कस करना चाहते हैं, तो आप Callme4 App का इस्तेमाल कर सकते हैं या ईमेल से भी मुझसे वन टू वन सेशन की अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम केस के फैक्ट्स जान लेते हैं। ये केस है छत्तीसगढ़ का।
दोस्तों, इस केस में एक पत्नी अपने पति के अगेंस्ट सेक्शन 125 CrPC के तहत मेंटेनेंस का केस फ़ाइल करती है। केस के दौरान पत्नी ने अपना एविडेंस कराया। उसके बाद कोर्ट ने पत्नी को अन्य विटनेसेस और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस पेश करने के आदेश दिए। दोस्तों, जैसे ही पत्नी ने अपनी गवाही करवाई, उसके तुरंत बाद ही पति के द्वारा एक एप्लीकेशन मूव की जाती है अंडर सेक्शन 311 ऑफ़ CrPC, जिसमें पति ने मेंशन किया कि वो पत्नी को दोबारा से री एग्जामिन करना चाहता है और उसमें री एग्जामिनेशन करने का रीजन ये दिया कि उसके पास, यानी कि पति के पास पत्नी की टेलीफोनिक कन्वर्सेशन है, जिसे उसने अपने मोबाइल फ़ोन से रिकॉर्ड किया है और वो उस रिकॉर्डिंग को पत्नी के सामने रखना चाहता है, पत्नी को कन्फ्रंट करवाना चाहता है। दोस्तों, ट्रायल कोर्ट के द्वारा पति की एप्लीकेशन को एक्सेप्ट कर लिया जाता है और पत्नी को दोबारा से विटनेस बॉक्स में आने के लिए कहा जाता है। दोस्तों, पत्नी विटनेस बॉक्स में दोबारा नहीं आना चाहती थी, इसलिए पत्नी के द्वारा ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर को हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया। हाई कोर्ट के सामने पत्नी का कहना था कि पति के द्वारा जो टेलीफोनिक कन्वर्सेशन रिकॉर्डिंग की गई है, वो पत्नी की परमिशन के बिना, पत्नी की कंसेंट के बिना की गई है, चोरी चुपके से की गई है, जो कि एक तरह से पत्नी की प्रिवेसी की वॉयलेशन है। और क्योंकि पत्नी को अपनी निजता का पूरा अधिकार है तो ऐसे में अगर पति उस रिकॉर्डिंग को पेश करता है तो वो उसके Right to Privacy को वायलेट करेगी और इसलिए उसे पत्नी के खिलाफ यूज़ नहीं किया जा सकता। दूसरी तरफ़ पति का ये कहना था कि वो इस Call recording के थ्रू ये प्रूव करना चाहता है कि पत्नी गलत है, पत्नी ने गलत आरोप लगाए हैं और जो आरोप पति ने पत्नी पर लगाए हैं वो इस एविडेंस से प्रूव हो जाएँगे। पति का यह भी कहना था कि उसे अपनी पत्नी की कन्वर्सेशन को पत्नी के सामने रखने का, पत्नी को कन्फ्रंट कराने का पूरा अधिकार है। दोस्तों, इस केस में Chhattisgarh_High_Court के द्वारा Supreme Court की कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट लैंडमार्क जजमेंट्स को रेफर किया गया। दोस्तों, सबसे पहली जजमेंट थी People Union for Civil Liberties versus Union of India. दोस्तों, इस केस में ऑनरेबल Supreme Court का कहना था कि टेलीफोनिक कन्वर्सेशन एक व्यक्ति की प्राइवेट लाइफ का बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, फिर चाहे वो ऑफिस की प्रिवेसी हो या घर की प्रिवेसी हो। और ऐसे में Phone Tapping Article 21 of the Constitution को वायलेट करता है। दोस्तों, जो दूसरी जजमेंट रेफर की गई थी वो थी अरुणिमा वर्सेस सुनील, जिसमें कि रिकॉर्डेड कन्वर्सेशन की एविडेंशियरी वैल्यू को डिस्कस किया गया था, जिसमें कोर्ट का कहना था कि यदि कन्वर्सेशन को बिना परमिशन के रिकॉर्ड किया जाता है तो वो Right to Privacy को ब्रीच करेगी, Article 21 और 19 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को ब्रीच करेगी।
यहाँ तक कि यदि कोई चोरी चुपके से कन्वर्सेशन को रिकॉर्ड करता है तो वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तहत भी अपराध है, दंडनीय है। ऐसे में वो कन्वर्सेशन जो कि चोरी चुपके से रिकॉर्ड की गई है, उसे एविडेंस नहीं माना जाएगा। दोस्तों, इन सभी जजमेंट्स का सहारा लेते हुए छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट ने निर्णय दिया कि इस केस में पति के द्वारा पत्नी की टेलीफोनिक कन्वर्सेशन को चोरी चुपके से बिना कंसेंट के, बिना परमिशन के रिकॉर्ड किया गया। ऐसे में ये कॉन्स्टिट्यूशन के Article 21 के तहत Right to Privacy को ब्रीच करता है। छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट का मानना था कि ट्रायल कोर्ट के द्वारा पति की एप्लीकेशन को अलाउ किया जाना बिल्कुल ही गलत डिसीजन था। इस तरह से छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट के द्वारा पत्नी की अपील को अलाउ किया गया, पति की सेक्शन 311 की एप्लीकेशन को रिजेक्ट किया गया और ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर को सेट असाइड किया गया। दोस्तों, इस केस, इस जजमेंट से बिल्कुल क्लियर हो जाता है कि अगर पति पत्नी ये सोचते हैं कि वो एक दूसरे की रिकॉर्डिंग कर लेंगे, टेलीफोनिक कन्वर्सेशन को चोरी चुपके से रिकॉर्ड कर लेंगे या वीडियो रिकॉर्डिंग कर लेंगे और उसके बाद उसे बतौर एविडेंस कोर्ट में पेश कर सकेंगे, तो ये बिल्कुल गलत होगा। इस केस में आपने देखा कि कैसे पति ने चोरी चुपके से पत्नी की टेलीफोनिक कन्वर्सेशन को रिकॉर्ड किया, लेकिन वो रिकॉर्डिंग पति के बिल्कुल भी काम नहीं आई, उसे वो बतौर एविडेंस कोर्ट में पेश नहीं कर सका। दोस्तों, इस जजमेंट, इस केस के रिगार्डिंग आपके क्या विचार हैं जरूर शेयर कीजिएगा। यदि आपकी कोई लीगल समस्या है, लीगल प्रॉब्लम है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। इस जजमेंट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर के आप इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं और अपने केस के फैक्ट्स के अनुसार यूज भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगली बारी मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।